आज मैं आपको सनातन के हिसाब से वो रंग बताऊंगी जो हफते के सातों दिन आप पहन सकते हैं और आपको लाइफ की हर एक प्रॉब्लम का सल्यूशन उनी सातों दिनों में मिल जाएगा तो कहते हैं की मंडे को यानि सुमवार को यदि आप सफेद रंग पहनते हैं तो इससे चंदरदेव परसं होते हैं और आपकी जो मन की शांती है दिमाग की शांती उससे प्राप्त करते हैं मंगलवार वाले दिन आपको हनुमान जी का प्रिय लाल रंग पहनना चाहिए इससे हनुमान जी प्रसन होते हैं बुद्वार वाले दिन आपको हरा रंग पहनना चाहिए ये रंग पहनने से आप पर बुद्ध की किरपा बनी रहती है श्रीहरी विष्टू की किरपा बनी रहती है ब्रस्पतिवार यानि थ्रस्डे थ्रस्डे को आपको पीला कलर पहनना चाहिए जो आपको सुक और अश्वर्य देता है फ्राइडे यानि शुकरवार को आपको मा लक्षमी का दिन होता है इस दिन आपको सफेद रंग के या अच्छे खिले हुए रंगों के कपड़े पहनने चाहिए शनीवार शनीवार को यदि आप नीला या ब्लैक कलर पहनते है तो शनीदेव इससे प संतरा कलर के या भगवा कलर के कपड़े आपको पहनने चाहिए इससे आपके जीवन में तेज और आप अट्रेक्टिव बनते हैं नमस्कार